इस मॉडूल में एक और सेंस जैसे हम फोटोस्थिएप्शन या वी इंड कहते हैं जाहर जिसका तरलग जो है वो आईस के साथ है आईस जो है यहां देट संसीटिब टू लाइट तो फोटोस्थिएप्शन और वी इंड दीफिएज डिफाइन अनि अफ टी बैलाँस इस जा deep in the eye और जिसे आप familiar हैं रेटीनाग पे हैं तो फोटोरिजेप्शन रिफर्स टो मिक्यानिजम्स अफ लाइड डिटेक्शन और लीट्वियन ये आईजी हैं जो कि मुक्तिफ अनिमल्स की अंदर और हुमन की अंदर भी ये लाइट से सेंसितिव हैं और लाइट को डिटेक्ट करते हैं अफ दिर इस एपसलुटली दिर डाक्नेस तो अबियसली वी केन नाट अगर आईज हैं भी तो आईजी हैं जो कि लाइट को अगर थोड़ी सी भी लाइट आ रही है तो हम इसको डिटेक्ट कर लेते हैं it is all, it is कोई और दूसरा औरगन नहीं है जिस से हम लाइट को डिटेक्ट कर सके It is only the eye or the photoreceptors now वीजन depends on specialized light sensitive cells which are called photoreceptors which are located in the eye ना दी क्वालइट औ वीजन ये विरी करती है from animal to animal human की अंदर कमाल की वीजन है और इस अल डू टू दी फोटो रिसेप्टर्स अब इसके मुकाबले में अगर एक फ्लैट वर्म है तो उसमें वो सिर्फ लाइट को फील करता है लेकिन किसी लाइट की वज़ा से आबजेक्स को आबजेक्स के बारे में वो इसे पता नहीं चलता तो लहाज़ा ये तो सम्सेंपल आईज सच अज़ दोज फ्लैट वर्म है फ्यू फोटो रिसेप्टर्स इसकी वज़ा ये ही है कि नंबर फोटो रिसेप्टर्स दियर वरी फ्यू इन दीज प्रिमिटिव अनिमोट्स दे कन ज़स्ट फील पैजर इस लाइट और डार्टनेस लेकिन चीजों को जब डिटेक्ट नहीं कर सकते कि यहां पर ये कोई अबजेक्ट पड़ा है क्योंकि ज़ाहर है कि उनकी आई ये आई ये आर वरी प्रिमिटिव दे आर ज़स्ट पोर पर डिटेक्शन अप्लाइट तो in contrast that the human eyes they have about hundred million photoreceptors hundred million it is a huge number and is about four thousand times better than the resolution achieved by the flat ones ये उसकी जो resolution है और human की resolution है ये इसमें इतना फरक है कि human eye it is a perfect you can say the photoreceptors की collection है और जैसे हम next modules के अंदर पढ़ेंगे कि detailed structure of human eye कि किस तरह human eye काम करती है उसकी physiology क्या है उसका structure क्या है तो we will be discussing next तो यहां पे यहां पे हम यह चीज़ देख लेते हैं कि एक generally a general concept about the eye कि this is the inner structure of the eye यह front है जो कि transparent होता है cornea होता है दरम्यान में there is a pupil तो light it passes through और lens से भी pass करती है और वो इस retina की उपर जाके strike करती है so this is the structure of the retina retina is a very thin membrane लेकिन microscopic के लिए देखें तो it is composed of many layers और यहां से light enter होती है और यह सारे के सारे neurons है और यहां से होते हुए फिर bipolar cells होते हैं फिर so the different layers then there are rods and cones हैं फिर pigmented layer है तो यह layers है जिसमें से light pass करेगी और वो फिर हर यह photo receptor जो है that is connected with the neuron and this neuron these neurons they get together to make a bundle and optic nerve बनती है और यही optic nerve जो है यह फिर brain तक पहुचती है और brain में there are vision centers और वो फिर इसको analyze करते हैं कि object कैसा है और इसको three dimensional की form में भी देखते हैं तो यह yes ma'am it's a very complex you can say the structure as well as its physiology so this is all about the vision or photo reception so this is all about this module